Hello everyone, myself Avnish Singh and स्वागत है सभी का Adda247 में दोस्तों। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही है। वो न्यूज़ ये है कि यहाँ पे आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि क्या बीटेक वाले एलिजिबल हैं यहाँ पे, क्या इलेक्ट्रॉनिक्स में जो B.Tech Eligible है, है कि नहीं, है ना। नोटिफिकेशन में देखिए क्लियर आउट लिखा था यहाँ पे कि यहाँ पे आपके सिर्फ क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी डिप्लोमा यहाँ पे जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन में मांगा जाता है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स की जितनी भी ब्रांचेस है वो वहाँ पे एलिजिबल थे आपके, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा जितनी भी ब्रांचेस यहाँ पे अवेलेबल थी उन सब में यहाँ पे देखिए क्या हम बीटेक भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सीधा आपको ले सकता हूँ लाइव साइड में और यहाँ पे देखते हैं क्या वहाँ पे B.Tech Eligible है या फिर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फॉर्म खुला हुआ है किसी का, तो यहाँ पे SSC IMD का फॉर्म खुला हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ना, तो हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे जैसे हमने क्लिक किया यहाँ पे देखिए ना, तो यहाँ पे सारी चीज़ें आ गई आपकी, इवन एमएससी एमएड, क्योंकि यहाँ पे बीएससी वाले भी एलिजिबल है तो इसीलिए आपका ये सारी चीज़ें भी आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए हमारा बीई है ना, बीई और बीटेक, यानी कि बीई बीटेक यहाँ पे एलिजिबल है। तो जैसे आपने बीई बीटेक जो भी आपने किया है यहाँ पे उसको आपने सेलेक्ट किया और उसके बाद देखिए यहाँ पे जैसे सिलेक्ट करेंगे subject for part two CBT, यानी कि पार्ट टू है ना जो हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे वहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे फिजिक्स, कंप्यूटर साइंस, IT और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन। तो electronics engineering, electronics telecommunication, electronics and communication, electronics and instrumentation, जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक्स की ब्रांचेस हैं ये यहाँ पे एलिजिबल है आपकी। It means that भाई बीटेक जो है हमारा एलिजिबल है यहाँ पे। तो देखिए BTech and electronics and telecommunication यहाँ पे एलिजिबल है आपका, ओके ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए जो हमारा वेरीफाई होता है, तो यहाँ पे एसएससी के जितने भी जेई वाले एग्जाम है यहाँ पे हायर क्वालिफिकेशंस जो है आपकी एलिजिबल है। तो गाइस कल ही लास्ट डेट है ना, अट्ठारह तारीख, यानी कि कल जो है आपका रात के ग्यारह बजे तक यहाँ पे फॉर्म फिलिंग की जाएगी। तो प्लीज़ गाइस जितनी जल्दी हो सके यहाँ पे फॉर्म फिल कर दीजिएगा, क्योंकि एसएससी की साइड जो अभी से चलना धीरे धीरे था स्टॉप हो रहा है, तो जल्दी से जल्दी करें यहाँ पे भाई। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाले, डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल हैं, प्लस ईसी और यहाँ पे जो हायर क्वालिफिकेशन है वो भी एलिजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म जो है भर दिए। एंड गाइस देखिए यहाँ पे अगर आप खुद से प्रिपरेशन कर रहे हैं यहाँ पे वेल एंड गुड करते रहिए, और अगर यहाँ पे आपको ज़रूरत है यहाँ पे पेड क्लासेस की, तो सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे Adda247 की साइट पे जाएंगे। तो Adda247 की यहाँ पे साइट पे जाएंगे आप और यहाँ पे सीधा सर्च करेंगे Adda247 गूगल पे। देखिए यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे जाना है तो Adda247 पे जाएंगे, उस पर यहाँ के बाद देखिए कौन सा वाला खुल गया भाई, आर ओ ए आर ओ है ना। तो यहाँ पे नथिंग बट Adda247 पे जाएंगे आप।
यहाँ पे सिंपल सर्च कीजिएगा Adda247, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप सर्च करेंगे Adda247, उसके बाद देखिए यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे ऑल कोर्सेज में जाएंगे। ऑल कोर्सेज में जाने के बाद अपने को क्या करना है, यहाँ पे गेट एंड इंजीनियरिंग एग्जाम पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे SSC IMD लिखा हुआ है, SSC IMD पे जाएंगे और SSC IMD पे जाने के बाद यहाँ पे तीनों बैचेस अवेलेबल है आपके, CSIT, computer science और इलेक्ट्रॉनिक्स, है ना। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे व्यू ऑफर्स पे जाएंगे, है ना। और व्यू ऑफर्स पे आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे देखिए कितना प्राइस दिखा रहा है आपको, साढ़े ग्यारह हज़ार। तो यहाँ पे ये प्राइस आपको गलती से भी पे नहीं करनी है, आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ पे एक कोड लगाना है Adda247 की तरफ से वाई चार सौ तैंतीस, है ना, वाई चार सौ तैंतीस। जैसे ये कोड लगाएंगे यहाँ पे देखिए जो डिस्काउंट है कितना हो गया, साढ़े आठ हज़ार रुपये, मतलब ऑलमोस्ट आपका आठ हज़ार आठ सौ। तो यहाँ पे बैच कितने का आया, छब्बीस सौ रुपये का, जिसमें आपका टेक और नॉन टेक कंप्लीट ही कॉम्प्रिहेंशन वे में कवर कराया जाएगा। ध्यान रहे यहाँ पे ये जो कोड है आपका वाई चार सौ तैंतीस है ना, वाई चार सौ तैंतीस, ये कोड मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ साथ फैकल्टी गाइडेंस के लिए जरूरी है। अगर आपको दूसरा कोड यूज़ करेंगे तो फैकल्टी गाइडेंस में नहीं आ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यूज़ दिस कोड वाई चार सौ तैंतीस और यहाँ पे जो मात्र कितने का आ जाएगा, छब्बीस सौ का आ जाएगा, ठीक है। तो अभी क्लियर है हमारे पास में कि बी बी टेक यहाँ पे और डिप्लोमा वाले दोनों ही यहाँ पे एलिजिबल है, ठीक है। ओके गाइस, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे यहाँ पे जितने भी बी टेक वाले वो सबके सब फॉर्म भर पाएँ आपके, ठीक है। तो thank you so much guys, and session अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिए।